देखिए हम बात करने जा रहे हैं कि अगर हम साइमल्टेनियस इक्वेशंस, साइमल्टेनियस का मतलब होता है साथ साथ, ठीक है, साइमल्टेनियस इक्वेशंस को सॉल्व करें बाय cross multiplication method. इस मेथड को बहुत ध्यान से सुन लीजिएगा क्योंकि बड़े क्लासेस में बहुत काम की चीज़ें होती है। जब कोई काम नहीं आता तो यही आता है। तो आपसे कहा जाता है कि आपने पढ़ा होगा। देखो इधर, अगर आपको इक्वेशंस लिखी जाए A one x plus B one y plus C one is equal to zero और A two x plus B two y plus C two is equal to zero, ये दो इक्वेशंस हैं। और पहले तो आपको चेक करने के लिए कहा गया कि they are consistent और not and solution is possible और नॉट, तो, तो चेक कर लिया आपने, मान लिया, अभी चेक करने का तरीका हमने आपको बताया। अब आपसे कहा इसको cross multiplication method से सॉल्व करो। जरा ध्यान से समझिएगा, cross multiplication method अलग अलग टीचर्स अलग अलग तरीके से बताते हैं। बताने का तरीका सबका एक ही है, कहना वही चाहते हैं लेकिन थोड़ा अलग अलग तरीके से कहते हैं, ठीक है। तो हमारा अपना तरीका है, तरीका वही हम अडॉप्ट कर रहे हैं। ध्यान समझिएगा। पहली चीज ये ध्यान रखिएगा कि कांस्टेंट टर्म इधर ही लिखे हुए हैं, ठीक है, या तो इधर होंगे या तो उधर होंगे, एक साइड होना चाहिए। मैंने इधर लिख दिया, देखो ध्यान से, आप यहां x लिख दो, आप यहां y लिख दो, आप यहां 1 लिख दो। जरा देखिए होता क्या है, देखिए एक सर्कल बनाते हैं समझाने के लिए, ये x है, ये y है, ये 1 है। एक्चुअली जब x <clears throat> लिखेंगे तो इनके इनके कोफिशिएंट एक साथ लिखे जाते हैं, ठीक है। जब y लिखेंगे तो 1 और x का कोफिशिएंट एक साथ लिखा जाएगा, और जब 1 लिखेंगे तो x और y का कोफिशिएंट लिखा जाएगा। इसलिए दोबारा यहां पर x एक बार और लिख दीजिए, ये अपनी सहूलियत के लिए, ठीक है। इसके बाद क्या करते हैं, इन दोनों इक्वेशंस में x के नीचे इनके कोफिशिएंट लिख दो, इसमें a1, y का coefficient b1, constant term c1 और x का फिर आपका हो गया a1। इसके बाद सेकेंड इक्वेशन जो लिखी है उसके कोफिशिएंट लिख दीजिएगा, ये a2, ये b2, ये c2 और ये फिर a2, ठीक है। देखिए अब हमको लिखना x अपान, जब x अपान लिखेंगे तो हमें इन दोनों के कोफिशिएंट का मल्टीप्लाई करना है, y और 1 का। जरा ध्यान से समझिएगा, y और 1 का बोले तो पहले इसका मल्टीप्लाई करो, b1 c2 अपान में लिखा जाता है, b1 B one C two minus, फिर इसका मल्टीप्लाई करो B two C one, B two C one is equal to Y upon, जब वाई लिखेंगे तो वन और एक्स का करना, जरा ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ बुक में और हमारे मेथड में गलती कहाँ आती है, ये गड़बड़ी कहाँ होती है। अगर ये मैं न लिखता, ठीक है, देखो अगर मैं ये न लिखता और वाई अपान लिखता, मल्टीप्लाई किसका किसका होना है, वन और एक्स का होना है, तो मल्टीप्लाई यहाँ से उल्टा करना पड़ता हमको, वन से एक्स में जाना पड़ता, इसलिए हम दोबारा एक्स लिख देते हैं, ठीक, वो ज़्यादा सही तरीका होता है। मल्टीप्लाई किसका करेंगे, इसका इससे करो, C one A two minus C two A one is equal to one upon, इसका मल्टीप्लाई बाद में इससे किया है। जब वन लिखेंगे तो एक्स और वाई के कोफिशिएंट का मल्टीप्लाई होगा, ये एक्स है ये वाई है, तो पहले इसका मल्टीप्लाई इससे होगा A one B two minus B two A one, बाद में इसका इससे माइनस में करेंगे। तो ये तरीका समझ में आया? हाँ, एग्जाम्पल हम दे रहे हैं, पहले पहले आप तरीका देख लो, फिर एग्जाम्पल हम दे रहे हैं। अब देखिए ध्यान से, अब जब हम ये तीनों रेशियोज इक्वल हैं तो हम क्या करेंगे, x वाले टर्म को इसके इक्वल करेंगे, वन वाले के इक्वल, तो वहां से x की वैल्यू निकलेगी, और y वाले को इसके इक्वल करेंगे तो वहां से y की वैल्यू निकलेगी। ये वैल्यू याद नहीं करनी है, ये प्रोसेस आपको अप्लाई करना है, ठीक है। तो जब x की वैल्यू हम निकालेंगे तो हम क्या करेंगे, उसके लिए x वाले और इसको इक्वल करेंगे, तो ये जो अपान में है ना, ये उधर चला जाएगा, तो आएगा B one C two minus C one B two upon A one B two minus A two B one, और जब y निकालेंगे तो आएगा C one A two minus C two A one upon A one B two minus B B one A two. तो तरीका समझ में आया कि नहीं आया? हमारे तरीके और बुक के तरीके में थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। आर डी शर्मा का तरीका अलग है, हमारा तरीका अलग है। हम दोबारा एक्स को लिखते हैं क्योंकि साइन आपको गड़बड़ नहीं करना पड़ेगा, आपको माइनस प्लस नहीं करना पड़ेगा, एज इट इज आप सबके लिए सेम रूल अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर वो नहीं लिखोगे तो फिर उल्टा मल्टीप्लाई करना पड़ता है। इसे नोट करें, फिर हम बात करते हैं। अब जरा सुनिए ध्यान से, बहुत ध्यान से बोर्ड पे देखिएगा। अगर मैं x को दोबारा नहीं लिखता, ठीक है, देखो तो y के y के लिए किसका किसका मल्टीप्लाई करना है, वन और x का करना है। Y के नीचे किसको किसको लिखना है, वन और x को लिखना है। देखो ध्यान से, अगर मैं वन और x को लिखता हूं तो अगर मैं इधर से मल्टीप्लाई करता हूं ए वन सी टू और बाद में इसको करता हूं, देखो उल्टा हो गया नहीं हो गया, उल्टा हो गया ना। तो अगर मैं इसको नहीं लिखता हूं और y लिखता हूं तो ये इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो पहले ये उल्टा मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो इन्होंने क्या किया, आर डी शर्मा में यहाँ माइनस लगा दिया। तो ये हम कहाँ याद करें भाई, हम दोबारा कोफिशिएंट लिख लेंगे तो इसमें गलती होने के चांसेस कम रहते हैं, इसलिए हमने ये मेथड बताया, ठीक है। एक ही मेथड याद रखिएगा कि आधा आर डी और आधा ए पी, तो पता चला गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो ना ए पी रहेंगे ना आर डी रहेंगे, वो ए डी हो जाएंगे, हमारा ए उनका डी। तो मेथड एक अडॉप्ट करिएगा जो आपको समझ में आए, ठीक है। अगर आपने पहले से आर डी से कर रखा है तो उसको हमको मत छूना, हमारा ऐसे पड़ा रहने देना, ठीक है। हमारे में आपको उल्टा मल्टीप्लाई नहीं करना पड़ेगा। मैं एक क्वेश्चन लेके चलता हूं। एक चीज और सावधान, अगर ये कांस्टेंट आपने उधर रख रखे हैं तो फिर यहां माइनस लेना पड़ेगा, ये ध्यान रखिएगा, इक्वल टू जीरो होना चाहिए। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? अगर ये कांस्टेंट टर्म आपने शिफ्ट कर रखे हैं उधर तो भी माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। अब एक क्वेश्चन हम लेके चलते हैं और ये मेथड अप्लाई करना है। You are not suppose to apply that formula, ये ए वन सी टू वाला फार्मूला नहीं याद करेंगे, आपको इसका मेथड ही अडॉप्ट करके क्वेश्चन लगाना है। इसको कहा जाता है cross multiplication method. देखिए ध्यान से, नहीं नहीं नहीं, तब तो आप चेक कर लो ना, वहां थोड़ी दिखाने को आएगा। अच्छा है एक्स वाई की वैल्यू ये, हाँ वो याद कर लीजिए, देखिए वो एक अलग चीज होती है, ठीक है, वो आप वैल्यू याद कर लीजिए। सो फार सो गुड, अच्छी चीज है, क्योंकि ए वन बी टू वाली वैल्यू को सेटिस्फाई भी हम नहीं करा पाएंगे ना। अगर मैं आपसे कहूं कि ये दो इक्वेशन जो अभी हमने दिए थे और ये एक्स वाई की वैल्यू चेक करो, तो जितनी देर में आप इसको वहां रख कर सेटिस्फाई कराओगे ना, उससे कम समय में आप सॉल्व कर लोगे। वो एक अलग चीज़ है, तो कर सकते हो, लेकिन जनरल हम बात कर रहे हैं। देखिए जैसे ही क्वेश्चन आपकी है x plus y is equal to seven, मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, x plus y is equal to seven and five x plus twelve y, five x plus twelve y is equal to seven. फिर जरा ध्यान से समझिए, <clears throat> हमने कहा कि आप यहां पर इक्वल टू जीरो कर दीजिए, नहीं करना चाहते तो फिर माइनस वन करना पड़ेगा। तो हम इसको हम क्या किए दे रहे हैं, यहां कर देते हैं x plus y minus seven is equal to zero, और यहां लिखेंगे five x plus twelve y minus seven is equal to zero. अब देखिए क्या हमने बताया, x लिखिए, y लिखिए और माइ सॉरी वन लिखिए। आरडी ने क्या किया है, यहां माइनस वाई कर दिया है। क्यों? क्योंकि वो इधर देखिए, जब y लिखेंगे तो इसका इसका मल्टीप्लाई करना होता है ना, तो मैं ऐसा ना करके x को दोबारा लिख दीजिए यहां पर। अब इनके कोफिशिएंट लिखो, x के नीचे ही x लिखोगे। कहीं कहीं क्या करते हैं, चूंकि x के नीचे y होता है तो x के नीचे y लिखते हैं। आप x के नीचे x लिखो, क्या आएगा कोफिशिएंट, वन आएगा, यहां वन आएगा, कांस्टेंट माइनस सेवन आएगा, ये वन आएगा, यहां पर फाइव आएगा, यहां पर ट्वेल्व आएगा, यहां माइनस सेवन आएगा, यहां पर फाइव आएगा।
पार्थ साहब समझ में आ रही बात? मैं कह इसलिए रहा हूं कि अगर आपके सामने बुक रखी होगी आरडी की तो वहां लिखा होगा माइनस वाई, पहली चीज तो ये कंफ्यूजन वाली स्थिति है, और वहां दोबारा एक्स नहीं लिखा हुआ है, तो उल्टा मल्टीप्लाई और सीधा मल्टीप्लाई में कंफ्यूजन ना हो इसलिए हमने वो लिखा है, ठीक है। अब देखो एक्स अपान हमने क्या कहा, जब x लिखेंगे तो इसका इसका मल्टीप्लाई होगा, पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं, ये तरीका, तो वन इंटू माइनस सेवन, फिर माइनस लगाते हैं, फिर इसका मल्टीप्लाई इससे करते हैं, twelve into minus seven is equal to y upon y जब करेंगे तो इसका इसका मल्टीप्लाई करेंगे, पहले इसका मल्टीप्लाई करेंगे माइनस सेवन इंटू फाइव, फिर माइनस लगाएंगे, फिर इसका इसका मल्टीप्लाई करेंगे minus seven into one is equal to one upon one करेंगे तो इसका मल्टीप्लाई करेंगे एक्स और वाई का, one into twelve twelve minus five into one five. अब थोड़ा कैलकुलेट कर लीजिएगा, एक्स अपान ये कितना आएगा माइनस सेवन, टेबल तो आती नहीं होगी, ट्वेल्व की टेबल आती है, हाँ सुने कहना नहीं उतना नहीं, मल्टीप्लाई करके लिखेंगे आप। ट्वेल्व सेवन कितना होता है, हाँ very good, eighty four is equal to y upon minus thirty five minus plus seven हो जाएगा is equal to one upon seven हो जाएगा। तो ये क्या आएगा, x upon minus seven plus eighty four क्या आएगा, हैं पक्का seventy seven is equal to y upon ये कितना आएगा माइनस का twenty eight is equal to one upon ये आएगा सेवन। अब आप x को इसके इक्वेट तो कर नहीं सकते क्योंकि ना तो x मालूम ना y मालूम है, तो x को इक्वेट कर दो वन की वैल्यू के साथ, तो x upon seventy seven is equal to one upon seven, तो x will be seventy seven upon seven that is eleven, और y upon minus twenty eight is equal to one upon seven, y is equal to minus twenty eight by seven बोले तो माइनस का फोर। तो इस प्रकार से x और y की वैल्यू आप निकालेंगे, ठीक है। लिया कोई भी क्वेश्चन रैंडमली आप ले लीजिएगा, जैसे आ गया five upon x plus y, मैं एक एग्जांपल लेता हूं, five upon x plus y minus two upon x minus y minus two upon x minus y is equal to बुक बहुत जल्दी बंद हो जाती है, माइनस वन, और ये आ जाएगा fifteen upon x plus y plus seven upon x minus y is equal to ten. तो क्या इसमें cross multiplication method डायरेक्ट लगाना संभव है? हाँ, ये जो अपान में दिक्कत कर रहा ना, तो आप जैसा कि पीछे करते आ रहे हैं कि क्या करेंगे, one upon x plus y को आपने मान लिया पी मान लिया और one upon x minus y को आपने क्यू मान लिया, तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगा, five p minus two q और कांस्टेंट को इधर शिफ्ट कर दो इक्वल टू जीरो। हमने फिर कहा बार बार ध्यान से समझिएगा, कांस्टेंट टर्म अगर आप इक्वल टू में लिखते हैं तो दोनों में इक्वल टू में लिखिए, लेकिन वहाँ का जो कोफिशिएंट होगा वो माइनस वन लिखा जाएगा या इक्वल टू जीरो रखिएगा। तो ये क्या आ जाएगा, fifteen p plus seven q plus minus ten is equal to zero. अब इसको आप cross multiplication method से सॉल्व करेंगे। तरीका हमने क्या बताया, पी लिखिए, क्यू लिखिए, वन लिखिए, फिर पी लिखिए, दोबारा लिख दीजिए, कोफिशिएंट लिख दीजिएगा फाइव, क्यू का हो जाएगा माइनस का टू, इसका हो जाएगा वन, इसका हो जाएगा फाइव। इसमें पी का कोफिशिएंट क्या आ जाएगा फिफ्टीन, इसमें आ जाएगा सेवन, इसमें आ जाएगा माइनस का टेन, इसमें आ जाएगा फिफ्टीन। अब जैसा कि पीछे आप करते आ रहे हैं, पी अपान इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे क्यू और इसका, तो माइनस का टू माइनस का टेन ट्वेंटी हो जाएगा, माइनस और सेवन का वन से करेंगे तो सेवन हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, साइन मिस्टेक नहीं होना चाहिए, क्योंकि अलजेब्रा के लिए कहा जाता है algebra is the mathematics of sign. ये साइन की ही मैथमेटिक्स है, जरा सा प्लस माइनस गड़बड़ किया सब गड़बड़ हो जाएगा। क्यू अपान क्यू लिखेंगे तो इसका इससे मल्टीप्लाई होगा पहले, ये कहाँ ले जा रहे हैं, वन का फिफ्टीन से माइनस टेन का फाइव से माइनस टेन है, चूंकि माइनस फिफ्टी आएगा तो प्लस फिफ्टी हो जाएगा, is equal to r upon sorry one upon इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे थर्टी फाइव माइनस और ये माइनस का थर्टी आएगा तो ये प्लस का थर्टी हो जाएगा। तो ये आ गया x upon p upon thirteen is equal to q upon sixty five is equal to one upon sixty five. तो p की वैल्यू कैसे निकलेगी, इसको इसके इक्वेट करोगे तो थर्टीन अपान सिक्सटी फाइव यानी कि p की वैल्यू आएगी वन अपान फाइव। P मतलब P मतलब one upon x plus y, यानी कि one upon x plus y की वैल्यू आ गई वन बाई फाइव, तो x प्लस वाई की वैल्यू आ गई फाइव।
ये क्वेश्चन नंबर थ्री आ गया। ये पहले वाले क्वेश्चन थे वन और टू। और जब q को उसके इक्वल करोगे तो q की वैल्यू वन आएगी, और q का मतलब क्या है, one upon x minus y is equal to one, तो x minus y is equal to one. देखिए यहाँ पर फाइव को शिफ्ट कर दो, x plus y minus five is equal to zero, इसको थर्ड इक्वेशन डालो, इसको मत डालो। तो x minus y minus one is equal to zero, इसको फोर्थ डालो। अब इन दोनों को किस मेथड से सॉल्व करोगे, फिर आपको crossMultiplication ही करना है, आपको कोई भी मेथड नहीं लगाना है। दोबारा अप्लाई करेंगे और उसको सॉल्व कर लेंगे। कैसे करेंगे, x लिखेंगे, y लिखेंगे, वन लिखेंगे, x लिखेंगे। अब कर लेंगे ना अपने आप, इसका वन, इसका माइनस वन, इसका वन, इसका वन, इसका वन, एक मिनट सॉरी, दोनों को एक ही लिखे जाना है, ये लिखना है ना, तो ये वन और ये माइनस का फाइव, इसका वन, इसका माइनस का वन और इसका माइनस का वन, इसका फाइव। क्या लिख रहे हो भाई। अब इसको सॉल्व कर लीजिएगा, सॉल्व कर दें। क्यू में आप इसको इसके इक्वेट करोगे तो 65 उधर जाएगा तो वन आ जाएगी वैल्यू ना, तो क्यू वन आएगा, ठीक है। अच्छा अब देखिए थोड़ा सा, हाँ नोट करिए फिर बात करिए, ये अपने आप सॉल्व करेंगे। जहां पर एमसीक्यू क्वेश्चन है वहां चिंता करने की जरूरत नहीं है, वहां तो आपको सेटिस्फाई कराना है, लेकिन वो जो A one B two B one A two के टर्म में आएगा तो वहां सेटिस्फाई कराने से बेहतर है सॉल्व करना, तो उसको सॉल्व कर लीजिएगा। अब क्वेश्चन लेते हैं एक और, <clears throat> x upon A plus y upon B, एक एग्जाम्पल और लेते हैं, x upon A plus y upon B is equal to A plus B. जैसा कि हमने कहा यहाँ पर इक्वल टू जीरो कर दीजिएगा तो ये लिखा जाएगा x upon A plus y upon B minus A plus B is equal to zero, this is first equation. और x upon A square plus y upon b square minus two is equal to zero, this is second equation and you have to solve these two equation by cross multiplication method. ये नोट कर लिया ना, इसको सॉल्व करेंगे आप, यही मत छोड़ देना।
पता नहीं, आ, हम चेक कराए दे रहे हैं। आपका आंसर कितना आया है? एक मिनट, नाइन्थ, हाँ ठीक है, x equal to three and y equal to two, good. बाद में सेटिस्फाई करा लीजिएगा, मतलब जो भी वैल्यू निकले जो आपकी इक्वेशंस हैं उनको सेटिस्फाई करा लीजिएगा, लेकिन शर्त है कि दोनों को सेटिस्फाई होना चाहिए, एक से काम नहीं चलेगा। आपको याद होगा कल एक क्वेश्चन दिया था हमने, याद है आपको? इसके पहले वाले क्लास में हमने एक वैल्यू दी थी जिसमें जानबूझ के हमने फर्स्ट वैल्यू रखी थी जिसमें फर्स्ट को सेटिस्फाई हो रहा था। देखिए जैसे, हाँ इसी को जैसे कहीं लगाइए, क्या लिखेंगे? एक्स लिखेंगे, वाई लिखेंगे, वो लिखा हुआ है भाई, नहीं ये दूसरा सेकेंड इक्वेशन है भाई, ये एक इक्वेशन ये सेकंड ये है, ये लिखा हुआ है, हाँ वन, और ये है आपका एक्स। इनके कोफिशिएंट, यहाँ का कोफिशिएंट क्या है वन अपान ए, यहाँ का वन अपान बी, इनमें minus A plus B one upon A, यहाँ पर वन अपान ए स्क्वायर, यहाँ पर वन अपान बी स्क्वायर, ये माइनस का टू, ये वन अपान ए स्क्वायर। देखिए जानबूझ के क्वेश्चन ऐसा उठाया गया है कि अभी तक तो two into two four, four minus one three कर लिया आपने, सस्ता मुद्दा, अभी थोड़ा महंगा क्वेश्चन करिए। अब इसके थोड़ा सा सॉल्व करिए। जब x अपान लिखेंगे आप तो इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे, थोड़ा डायरेक्ट लिखेंगे तो आएगा माइनस का टू अपान बी और माइनस, जब इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा प्लस, क्योंकि यहाँ माइनस ऑलरेडी है, तो इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा प्लस का a plus b upon b square is equal to y upon y में इसका इससे मल्टीप्लाई होगा, यानी minus a plus b upon a square minus, तो प्लस हो जाएगा two upon a is equal to one upon one upon, इसको बाद में इससे मल्टीप्लाई किया गया है, वन अपान में इसका इससे मल्टीप्लाई किया गया है, one upon a into one upon b square, one upon a into one upon b square minus one upon b into one upon a square. अब जरा इसे थोड़ा सा कैलकुलेट किया जाए, बहुत जल्दबाजी मत करिएगा कि गड़बड़ ना हो जाए। ये जितना भी कैलकुलेशन है ध्यान रखिएगा डिनोमिनेटर में हो रहा है, इसको न्यूमरेटर में शिफ्ट करने की गलती मत करना, ठीक है।
इसमें क्या एलसीएम दिख रहा है, नीचे एलसीएम दिख रहा है बी स्क्वायर, तो इसमें बी से होगा मल्टीप्लाई, माइनस का टू बी प्लस का ए प्लस का B is equal to Y upon, यहां आपको क्या एलसीएम दिख रहा है नीचे ए स्क्वायर, तो आएगा माइनस ए माइनस का बी प्लस का two A is equal to one upon, यहां एलसीएम क्या दिख रहा है ए स्क्वायर बी स्क्वायर, यहां एलसीएम दिख रहा है ए स्क्वायर बी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा ए माइनस बी। सही कहा हमने। एक्स अपान ये क्या आएगा, ये आएगा A minus B upon B square is equal to Y के अपान में क्या आएगा A minus B upon A square, और वन के अपान में आएगा A minus B upon A square B square. वैसे तो ये बी स्क्वायर शिफ्ट ऊपर हो सकता है, लेकिन हमको शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अब इसको इसके इक्वल करिए तो x upon A minus B upon B square is equal to, इसको इधर शिफ्ट कर दो, A square B square upon A minus B. तो जब यहाँ से एक्स की वैल्यू निकल के आएगी तो इधर क्या लिखा हुआ है A square B square upon A minus B into A minus B upon B square, तो इसकी वैल्यू आ गई A square. Value of x is A square. Y अपने आप निकालो। वाई निकालने के लिए वाई की जो टर्म है और वन का टर्म उसे इक्वेट कर दीजिए। तो ये वाई का टर्म है आपका y upon A minus B upon A square is equal to, और ये ऊपर शिफ्ट हो जाएगा A square B square upon A minus B. तो जो y की वैल्यू निकलेगी वो इधर तो लिखा है A square B square upon A minus B, और ये आएगा into A minus B upon A square. ये कट गया, ये कट गया, तो y की वैल्यू आ गई बी स्क्वायर। नोट कर लिया। ये ध्यान रखिएगा कि बुक का मेथड, ये मेथड डिफरेंट है, तो थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा।
देखिए मैंने एक क्वेश्चन दिया, क्वेश्चन लिखिए x minus k y is equal to two, x minus k y is equal to two, और दूसरा है three x plus two y is equal to minus का फाइव। अब करना यह है कि find the value of k so that the system of equation has unique solution. यानी आपसे क्वेश्चन ये कह रहे हैं कि find k if equations have, equations have unique solution. अगर यूनिक सोल्यूशन आपको ये इक्वेशंस दे रहे हों तो उसमें के की वैल्यू क्या होगी, बताइए। पहले समझिएगा फिर बताइए क्या कंडीशन बताई गई है, उसके लिए कंडीशन क्या थी। हाँ, तो आप लिखेंगे हियर, पहले तो कंपेयर करेंगे, here A one upon A two क्या होगा, A one upon A two की वैल्यू आएगी one upon three, B one upon B two की वैल्यू क्या होनी चाहिए, माइनस के अपान टू है, और C one upon C two क्या होना चाहिए, है होना चाहिए तो है टू अपान माइनस फाइव। तो आप लिखेंगे कि इफ, क्योंकि हमको ये कहा गया है यूनिक सोल्यूशन है, हमसे प्रूफ नहीं करना, उन्होंने कहा यूनिक सोल्यूशन है तो आप बताइए के की वैल्यू क्या होगी। तो आप लिखेंगे एज इक्वेशंस हैव, इक्वेशंस को शॉर्ट में ऐसे कर दो, have unique solution, have unique solution, consistent तो है ही है वो, unique solution, so A one upon A two is not equal to B one upon B two, यानी कि one upon three is not equal to minus k upon two. Cross multiply करेंगे तो minus three k is not equal to two, k is not equal to minus two by three, यानी कि के की कोई भी वैल्यू हो सकती है, कोई भी हो सकती है, लेकिन माइनस थ्री नहीं हो सकती है। अब देखिए हमने आपको ये कंडीशन नहीं दी, मल्टीपल चॉइस में ये कंडीशन नहीं दी, हमने कहा कि all the all real numbers, real numbers except minus two by three, ऐसा बोल दिया हमने। तो ये ध्यान रखिएगा, लैंग्वेज क्या मतलब ये भी हो सकता है कि मैथमेटिकली न दे करके वो लैंग्वेज में दे दें कि माइनस टू बाई थ्री को छोड़ के कोई भी रियल नंबर हो सकता है, तो ये ध्यान रखिएगा पूछ क्या रहा है। अच्छा, इसके बाद क्वेश्चन एक लेते हैं। क्वेश्चन तो एक ही जैसे होंगे सब, केवल वो पूछने का उनका अंदाज बदल जाएगा कि वो पूछ क्या रहे हैं, और पूछने पे जो वैल्यू दे रहे हैं वो देख लेना कि ऑप्शन में आपको दिया क्या हुआ है, किस तरीके से दे रहे हैं। इसमें दिया हुआ है k x minus y is equal to two, k x minus y is equal to two and six x minus two y is equal to three. तो कह ये रहे हैं कि फाइंड द वैल्यू ऑफ के, आपको निकालना है फाइंड के फॉर विच। पहले तो आपसे पूछ रहे हैं कि the system has unique solution, unique solution आपसे कह रहे हैं भाई हो तब क्या होगा, और फिर कह रहे हैं has infinitely many solution, sorry no solution, दूसरा कह रहे हैं नो सोल्यूशन। फिर कहा जा रहा है कि इज देयर, थर्ड पार्ट में आपसे पूछ रहे हैं कि is there any value of k, there any value of k at which system has many solution, system has infinitely many solution, many solution. तो पहले तो आप यूनिक सोल्यूशन की बात करें। देखिए मल्टीपल चॉइस में तो हमने कहा कि ये cross multiplication और मेथड्स का कोई मतलब ही नहीं है, लेकिन जहां पर मेथड पूछा जाएगा वहां पूरा प्रोसीजर अप्लाई करना पड़ेगा। तो बताएं कैसे आप इसको करेंगे। ये A one upon A two is not equal to B one upon B two, यानी कि k upon six is not equal to minus one upon minus two, तो k is not equal to three, यानी थ्री को छोड़ के कोई भी वैल्यू हो सकती है लेकिन थ्री नहीं हो सकता। अब वो आपसे कह सकते हैं कि k belongs to all the real numbers but not three, language में वो कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है। निकाल तो दिया हमने, चलिए अच्छा है तो कौन सी वैल्यू लिखोगे, कौन सी, कितनी लिखोगे, लिखते लिखते बूढ़े हो जाओगे, लिख नहीं पाओगे। थ्री को छोड़ के सब रियल नंबर लिखो। हमने कहा one, one point one, one point one, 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 one है, यूनिक का मतलब क्या होता है कि ये इंटरसेक्ट करनी चाहिए, ये दोनों लाइंस इंटरसेक्ट करनी चाहिए एक पॉइंट पे। तो उसके लिए कंडीशन क्या बताई गई थी, A one upon A two is not equal to B one upon B two. यही वैल्यू के की होती भाई। आपने इनइक्वलिटी पढ़ी है, पढ़ेंगे अभी आप, इनइक्वलिटी पढ़ी होगी टेंथ में, आप पढ़ेंगे या पढ़ा होगा जो भी है। यानी कि ये के थ्री को छोड़ के कोई भी वैल्यू के की आप रख देते हैं वो उसमें यूनिक सोल्यूशन मिलेगा, नहीं नहीं मिलेगा, सॉरी, नहीं नहीं, इनकंसिस्टेंट केवल काम नहीं चलेगा, इनकंसिस्टेंट एंड नो सोल्यूशन, हाँ नो सोल्यूशन में होगा, इनकंसिस्टेंट का है या नो सोल्यूशन। देखो इनकंसिस्टेंट का अलग मतलब होता है, इनकंसिस्टेंट मतलब होता है कि आप हेल्प नहीं कर रहे हैं, एक इक्वेशन दूसरे की हेल्प नहीं कर रही है, ठीक है, हम एक इक्वेशन से दूसरे इक्वेशन को नहीं सॉल्व कर सकते। तो दूसरे में कहा नो सोल्यूशन, नो सोल्यूशन में लाइंस कैसी होनी चाहिए, आप कहेंगे A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two. देखिए केवल इतना कहने से काम नहीं चलेगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी कि यहां पर क्या आएगा, k upon six is equal to minus one upon minus two, और वो तो नॉट इक्वल टू है ही है, is not equal to two upon three. तो k upon k upon six is equal to one upon two, one upon two, k की वैल्यू आ गई थ्री, ये वैल्यू आ गई। हाँ लिखना जरूरी है, यूज में बता रहा हूं, लिखिए पहले आप, देखो ध्यान से लिखिए फिर हम बात करें। आपने इतना आंसर लिख दिया, ठीक है, के की वैल्यू थ्री होनी चाहिए, लेकिन इसके साथ एक कंडीशन भी है कि ये इसके इक्वल नहीं होना चाहिए, यानी k upon six should not equal to two upon three, यानी k should not equal to four, four नहीं होना चाहिए, के फोर नहीं होना चाहिए, ये भी कंडीशन साथ में लगेगी, ध्यान रखिएगा। के थ्री होना चाहिए, ठीक है, लेकिन फोर नहीं होना चाहिए। हमने एक ऑप्शन में दिया के थ्री होना चाहिए, ठीक है, हमने एक में दिया के थ्री होना चाहिए, फोर नहीं होना चाहिए, तो आपको क्या लिखना पड़ेगा, मोस्ट करेक्ट आंसर लिखना पड़ेगा, ठीक है। दोनों सही है, आप सही कह रहे हो कि आई थ्री होना चाहिए, लेकिन फोर नहीं होना चाहिए, ये भी कंडीशन है, ठीक है। तो अगर मैं इसको इसके इक्वेट कर देता तो ये भी कंडीशन हो सकती थी। अगर दोनों एक साथ लिख दिए, लिख दिए जाएं तो मोस्ट करेक्ट, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये कह रहे हैं कि क्या ऐसी वैल्यू के की हो सकती है कि मैनी सॉल्यू-, इनफाइनाइटली मैनी सोल्यूशन हो जाए।
हम्म, नहीं हो सकती। उसका कारण ये है, देखिए, क्योंकि उसके लिए कंडीशन क्या होनी चाहिए, A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. देखिए अब चूंकि सी ये दोनों क्लियर हैं, यानी आपको बी वन बी टू भी क्लियर है, B one upon B two, देखिए B one upon B two clear है, वन अपान टू आएगा, B one upon B two की वैल्यू क्लियर हो रही है, C one upon C two की वैल्यू भी क्लियर है, टू अपान थ्री आएगा, ठीक है। अगर के एक को खुश करेगा, भाई के की ऐसी वैल्यू रख दें, हम फोर रख दें, तो अगर फोर रखेंगे तो टू अपान थ्री आएगा कि नहीं आएगा? अगर मैं के को फोर रख देता हूं, के को फोर रख देता हूं, तो A one upon A two की वैल्यू टू अपान थ्री आएगी कि नहीं आएगी? तो अब प्रॉब्लम ये C one upon C two को तो सेटिस्फाई कर ले जाएगा, लेकिन B one upon B two को नहीं कर पाएगा। एक को खुश करेगा, दूसरा मुंह फुला के बैठ जाएगा, इसलिए दोनों को सेटिस्फाई नहीं कर सकता। तो आप लिखेंगे it is not possible, reason देना पड़ेगा because it is not possible, क्योंकि C one upon C two उसके इक्वल में नहीं आ रही वैल्यू। तो ये मेथड समझ में आ रहे, वही बार बार क्वेश्चन आ रहे हैं कि भाई इसकी वैल्यू क्या होगी, नो सोल्यूशन, मैनी सोल्यूशन, ये सब वही ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। एक क्वेश्चन और लिखिएगा, थोड़ा सा लेंदी हो गया, थोड़ा बड़ा हो गया है, चूंकि एग्जाम्पलर का है तो थोड़ा सा तो लेंदी हो गई होगा। देखिए lambda x plus y is equal to lambda square, एक एग्जाम्पल है, lambda x plus y is equal to lambda square और x plus lambda y is equal to one, x plus lambda y is equal to one. तो कह रहे हैं कि for which value of lambda the do the pair of these equations have no solution, many solution and unique solution. पहले कह रहे हैं किस वैल्यू के लिए नो सोल्यूशन है, दूसरा कह रहे हैं इनफाइनाइटली मैनी सोल्यूशन, और तीसरा कह रहे हैं यूनिक सोल्यूशन। तो पहले तो अगर मैं इसको ऑप्शन में करूं तो शॉर्ट भी कर सकता हूं, अगर इसको पूरा, नींद आ रही क्या आदित्य साहब? लग रहा है। देखो जब हम ऐसे बैठ जाते हैं ना तो हम अपने पूरी खोपड़ी को इसके सारे टेक कर लेते हैं ना, तो उसको अपने आप रहने दीजिए ना, एक्टिव रहने दीजिए। देखिए हाँ, ना रहेगा बांस ना बजेगी बंसुरी। अगर लैम्डा को आप जीरो कर दोगे तो एक बेचारा ये एक्स ही नहीं रहेगा, वाई यहाँ नहीं रहेगा, तो करेगा क्या ये?
हाँ हो सकता है। तो आप नो के लिए क्या करेंगे, आप कहेंगे lambda upon one is equal to one upon lambda is equal to lambda is not equal to lambda square upon one, यानी कि lambda square is equal to one, lambda is equal to plus minus one. अगर लैम्डा की वैल्यू प्लस माइनस वन हो जाती है तो वहाँ पर नो सोल्यूशन की कंडीशन आ जा, आ सकती है। सही कह रहा हूँ मैं? नहीं, हम रख, हम कुछ रख थोड़ी रहे हैं, वो तो हम कुछ रख नहीं रहे हैं, हम तो कंडीशन प्रूफ कर रहे हैं इनके हिसाब से। अच्छा, आपसे कहते, हाँ, हमसे ये नहीं, नहीं आपने तो एक पर्टिकुलर वैल्यू कर दी ना, आपसे लैम्डा को जीरो रखना चाहते हैं आप, हाँ तो ये वाई अपान जीरो आ जाएगा। हाँ वो एक अलग चीज़ है, आप एक कहीं से आइडिया से ले आइए कोई एक, ये बताइए अगर यहाँ जीरो रख, रखते हो, ठीक है, तो एक्स वन आ जाएगा और वाई लैम्डा इस, तो वाई जीरो, हाँ ठीक है वैल्यू आ जाएगी, तो नो एक वैल्यू आ तो रही है, कहाँ नो सोल्यूशन आ रहा है? लैम्डा को जीरो करोगे तो वाई की वैल्यू जीरो नहीं आ रही है और यहाँ पर एक्स वन नहीं आ रहा है, तो नो सोल्यूशन कहाँ आ रहा है? नो सोल्यूशन मतलब होता है both the line should be parallel and they will not, they should not intersect each other at any point, उन्हें कहीं इंटरसेक्ट नहीं करना चाहिए ना, ऐसा दिया हुआ है, ठीक है। फिर मैनी सोल्यूशन में क्या करेंगे? मैनी में तीनों इक्वल, क्यों? तो लैम्डा को जीरो कहाँ लिख रहे हैं हम, ना डिफाइंड क्यों हो गया वो? नहीं क्यों लिखेंगे भाई लैम्डा को जीरो? इसीलिए तो आपकी वैल्यू डिफाइंड नहीं हो रही है। आप जीरो, हम फिर ये कंडीशन फॉलो थोड़ी हम करेंगे वहीं पर, आपकी वैल्यू के हिसाब से कहाँ कंडीशन फॉलो हो रही है? जब आप लैम्डा को जीरो लिख रहे हो, ठीक है, तो एक, एक चीज़ और, लैम्डा को जीरो आप लिख, लिख दोगे तो एक्स वाई की वैल्यू यहाँ से क्या निकलेगी? जीरो आ गई, एक्स की वैल्यू वन आ रही है, आपकी कंडीशन फॉलो कहाँ हो रही है? तब हम ये थोड़ी कुछ लगाएंगे वैल्यू, ठीक है। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? अच्छा, नो सोल्यूशन इनफाइनाइटली के लिए क्या करेंगे? तीनों इक्वल कर दीजिएगा। अब किसी को किसी के इक्वल करिए, वैल्यू निकालिए कि लैम्डा की वैल्यू क्या होगी। अब लैम्डा के एक से अधिक वैल्यू भी हो सकती है भाई, अगर मैं इसको इसके इक्वेट करूंगा तो लैम्डा क्यूब हो जाएगा, ठीक है। और एक बार यूनिक के लिए क्या करेंगे, is not equal to, यानी lambda square should not equal to one, यानी lambda should not equal to plus minus one, ये नहीं होना चाहिए। तो ये कंडीशंस हैं। तो मेरे हिसाब से cross multiplication method और ये नो सोल्यूशन यूनिक सोल्यूशन ये समझ में आ गया होगा।